नहीं, नहीं, मैं नहीं मानता हूँ कि हमारा देश सबसे महान देश है, लेकिन ये ज़रूर मानता हूँ कि हमें काबिलियत है, ताकत है अपने देश को महान बनाने की। देखिए, ये दोनों देश हर पहलू, हर रूप में एक दूसरे से बहुत अलग है। शायद शायद मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन आपने बात छेड़ी है इसलिए कह रहा हूँ कि जब भी हम मुकाबले में दबने लगते हैं तो हम एक ही चीज़ का आधार लेते हैं, संस्कार और परंपरा। अमेरिका ने अपने बलबूते पर तरक्की की है, उनके अपने संस्कार है, अपनी परंपरा। अब ये कहना है कि उनके सोच विचार, उनका रहन सहन, उनकी मान्यता खराब है और हमारी महान ये ये गलत है। देखिए, कुछ मतभेद है, पर कहाँ नहीं होते। इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर जाति के आधार पर भेदभाव किया जाता। And listen very clearly, जो सदियों से चली आ रही, ज़रूरी नहीं कि वो सही हो। मैं बस वही कह रहा हूँ जो आप लोगों के बीच में कुछ दिन रहकर मैंने महसूस किया है, और वो है कि हम लोग सिर्फ आपस में लड़ते रहते हैं, जबकि हमें लड़ना चाहिए अशिक्षा के खिलाफ, बढ़ती आबादी, भ्रष्टाचार के खिलाफ। और हम में से हर कोई हर रोज़ ये कहता रहता है कि इस देश का कुछ नहीं होने वाला है, कि ये देश बर्बादी की ओर बढ़ रहा है। अगर हम लोग सिर्फ यही कहते रहे तो सचमुच ये देश बर्बाद हो जाएगा। और इसके लिए आपको कुछ करना है, सिर्फ आपको नहीं, अक्षर आप सबको। आप अपनी समस्याओं के लिए इन पंचों को दोषी ठहराते हैं, लेकिन उनकी जगह पर आप भी वही करेंगे। और ये बात ये बात मुझ पर भी लागू होती है। दलित ब्राह्मण को दोष दे रहे हैं, ब्राह्मण कहते हैं कि दलित उनकी जाति को भ्रष्ट कर रहे हैं, लोहार कुम्हार एक दूसरे को दोष दे रहे हैं, जमींदार किसान को दोष दे रहे हैं, लेकिन उनको हक नहीं देते, तो फिर हम महान कैसे हुए हैं?
गांव में दिक्कतें हैं तो हम सरकार की तरफ उंगली उठाते हैं और वो वो किसी और की तरफ। हम सब एक दूसरे को दोष दे रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि हम सभी दोषी हैं, क्योंकि समस्या हम खुद ही हैं। मैं, आप, हम सब। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि एक जुलाहा जिसे खेती बाड़ी करनी चाहिए, वो अपने परिवार को दो वक्त की रोटी नहीं दे सकता, वो अपने बच्चों को शिक्षा नहीं दे सकता, बस उन्हें भूख से मरता हुआ देख सकता है।